आप आप लोगों का दिन बहुत ही बड़िया रहा हो का आज हम लोग रिव्यू करने वाले है एक्स 90 जे एंड एक्स 90 के का ना इंड दे दे इस समय मेरे पास वाल मांटेड है एक्स 90 जे इसका एक पार्ट टू का वीडियो भी होगा एक्स 90 के का ना बोट आर प्रीमियम मॉडल्स पाइ सोनी दोनों ही 4K टीवी जैं दोनों ही टॉप मॉडल्स है लेकिन दिखिए जो एक्स 90 जे है वो लास्ट यर का मॉडल था यारे कि 2021 का और जो एक्स 90 के है वो इस सा रहे हैं एक्स 90 जे का प्राइस बहुत बढ़िया है बहुत अच्छे प्राइस पॉइंट पर है एक्स 90 के अभी थोड़ा एक्स्पेंसिव है क्योंकि वो नया मॉडल इस साल का मॉडल है इस वर्थ अप्ग्रेडिंग बहुत ज्यादा चेंजेस हुए है यह आपको बताना लेना चाहिए अच्छा यह जो टीवी हमारे पास है यह लगा हमारे पास है और महीने से और इट इस गुड़ टीवी मुझे इसका कॉंटेंट बहुत पसंद है कॉंटेंट में हम लोग कोई भी कुछ भी देख ले फुल 4K Ultra HD पे भी देख ले तो दो पिच्छ कॉलिटी इ और जो 4 HDMI ports है उसके बारे में एक मिनेट रुप के बाद कर लेते हैं चार ports में आपको दो ports मिल रहे हैं 120Hz refresh rate के साथ याने के जब आप कोई भी चीज जैसे के हमने Apple TV कनेक कर रखा है port 3 में और port 4 में हमारा PS5 connected है 120Hz का जो refresh rate है वो 120fps भी उसको लोग कहते हैं आप गिवज यू बटर स्मूध एक्शन सीन्स और जो आपकी गेमिंग हैं बहुत स्मूध रहती हैं मैं आपको करके भी दिखा हूंगा और तॉप अफ विज आपको इस क्योंकि यह 4K Ultra HD LED TV है इसकी बैक लाइटिंग जो डिमिंग जोन्स हैं जो इसमें मुल्टिपल डिमिंग जोन्स है और जो एक्स नाइटी के जो नया मॉडल है उसमें डिमिंग जोन्स बहुत लिमिटेड है इसमें जादा दी गई थी बट कर दीमिंग जोन्स से जादा कोई फरक नहीं पढ़ता है क्योंकि जो delay जो ब्लाक लेवल्स होते हैं और उनकी ब्लाक लेवल्स की बात करे Division 2 के साथ बाक लेवल्स होते हैं हुराइज जो एक ब्लेवलिग जोौन्स होते हैं डिंग सोन्स होते हैं मौल्मिक जो इसमें होता gaming zones होती है वो बंद हो जाती है ताके आपको true blacks मिल सके और हम इस पर content देखते आ रहे हैं और हमें आज तक कोई actually उसमें issue नहीं मिला black levels are awesome movies are now shot on the IMAX camera तो यह IMAX enhanced picture mode के साथ automatically out of the box आता है ज्यादा कुछ settings में tinker करने की कोई जूरत है नहीं क्योंकि जैसे यह standard mode में है it is truly मुझे impressed करता है अब हम बात करते हैं gaming की अफकोस हमारे पास ps5 xbox series x भी है but I prefer my gaming क्योंकि यह Suni TV है और basically जो मैं अपने ps5 को जो मैं connect करता हूँ तो automatically it picks up और settings automatically adjust हो जाती है अब ऐसा है कि detail में अपने gaming channel पे अगर आपने नहीं subscribe किया है तो प्लीज जा के subscribe कर लिजे gaming channel पे हम लोग actually in detail बताएंगे कि ps5 की settings क्या है आज का video ps5 के बारे में नहीं है आज का video है x90 jay के बारे में तो हम सिर्फ अपने color profiling के बारे में बात करते हैं अगे इसमें भी आपको HDR के modes मिल जाते हैं और once you setup जैसे आप screen in video में जाएंगे तो इसके detail में अगे आपको जब मैं actually proper gaming channel पे अपना ps5 का proper setup दिखाऊंगा उसमें दिखाऊंगा बट जस्टो टच राइट नौ करेंटली यह TV सपोर्ट करता है 120 Hz तक तो आप देख सकते हैं तो यूजुली हम लोग इसमें जो setup हम लोगों लोगों ने अल्री कर रखा है HDR HDR non HDR VRR भी on है इ it's it's quite good reference point के लिए हम लोग यूज कर रहे है call of beauty modern warfare ना मुझे यह बहुत पसांद है कि इसमें इतना fast-paced action है जिससे मतलब आप कुछ भी मतलब इसकी जो color referencing है और जो pops है और जो HDR effect है वह बहुत ही बढ़िया है अब मुझे पता है क्योंकि हम लोग यह camera use कर रहे है to record the screen आपको उतना वो colors pop नहीं कर रहे होंगे बट जहां से मैं खड़ा हूँ वहां से the colors really really pop and it is very very engaging basically with especially with the games के जो हम games को खेलते हैं और जिस speed से हम games को खेलते है और basically देखिए I'm a true and true blue मतलब gamer हूँ तो gaming के वज़ए से ही यह TV मैंने लिया था because यह 120 fps यह 120 hertz को refresh rate को support करता है and कोई भी game आप खेल लो यार इस पर it never disappoints मतलब हर game जितनी भी games हम खेल चुके हैं इसके साथ it just wow कर देता है एक तो क्योंकि यह 65 inch है so it is a huge TV और उसमें वो जो pop color के pop करके जो colors निकलते हैं मतलब it's awesome and amazing अब golden question लोगों के मन में यह होगा कि क्या हमें यह TV लेना चाहिए अच्छा मेरे हिसाब से अगर आपको मिल पाता है अच्छे प्राइज में वो भी 55 या 65 इंच वो दोनों ही बहुत अच्छे प्राइस पॉइंट पर इस समय जा रहा है क्योंकि अब फेस्टिवर सीजर आ रहा है तो वैसे भी प्राइज अभी और मार्कडान होंगे और क्योंकि एक्स 90 के मार्केट में आ गया है जो के अपडेड वर्जिन ने इसी का एक्स 90 जे का सोनी का ही उसकी भी प्राइज अभी थोड़े आगे हैं पाट इफ देगे मारे हिसाब से एक्स 90 जे अभी भी उसकी पिचर कॉलिटी इस फार बेटर उसके जो ब्लाक लेवल्स अब मुच बेटर दें एक्स 90 के जो सोनी एक्स 90 के जो 2022 मॉडल है अगर आप अब भी इसको खरीद सकते हैं एक्स 90 जे और आप मार्केट में हैं और क्योंकि फेस्टिव सीजन है और आप बड़िया सा टीवी ढूंड रहे हैं जो आपके सारे नीड्स को केटर करें जैसे कि आपके कॉंटेंट कंजम्शन ऑनलाइन हो और आपके गेमिंग न सब्सक्राइब करता है HDR है 120 हर्ट यह 120 fps के साथ चलता है and it is a perfect TV for gaming so yes definitely अगर आप इस समय मार्केट में एक्स 90 जे मिल पा रहा है आपको और मिल जाएगा तो प्लीज उसको परचेस कर लीजाएगा क्योंकि एक्स 90 के मेरे हिसाब से is not worth the money or the upgrade क्योंकि जितना मैं अपने टीव भी है OLED 77 inch and honestly I keep coming back to this X90K में जो picture quality कुछ जाधा improvement नहीं हुए हलाक उसके dimming zones भी कर दिये गए है and उसके black levels इससे compare अगर आप करेंगे और मैं आगे यह वीडियो लाँगा आपके लिए दोनों को comparison करके and you will understand why am I saying आज की वीडियो के लिए बस इतना ही अगर आपको वीडियो अ सवाल है X90J को या X90K को लेकर तो प्लीज कॉमेंट में मुझे बता दीजेगा और हम आपको बताएंगे और हाँ जाने से पहले मैं आपको यह बिल्कुल करते रहा हूं कि PS5 का extensive review और picture settings हम अपने gaming channel पे लेकर आने वाले बहुत ही चल तो अगर आपने हमारा gaming channel को subscribe नहीं किय है तो प्लीज जाके subscribe कर लिजेए आपको उसके link description में भी मिल जाएगा और यहां पर कहीं पर screen पर भी देख रहा होगा until then or until the next video do whatever you want bye